नमस्कार friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा chhattisgarh के 5 ऐसे picnic spot जहां पे आप 2021 नया साल मनाने जा सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, मैं पूरा डिटेल बताया हूं इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इन शानदार पिकनिक स्पॉट्स का आप लीजिए आनंद। तो दोस्तों पहले नंबर पे नाम आता है Aurapani Waterfall का। ये bilaspur के पास स्थित सबसे शानदार जगह है और यहाँ पे आप बाइक और कार से आसानी से पहुँच सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों एक हिडन वाटरफॉल है जिसका नाम Aurapani Waterfall है और ये आपका bilaspur से आपको पड़ता है लगभग 40 किलोमीटर के आसपास। तो फ्रेंड्स ये है आपका Aurapani Waterfall. तो अगर आप इसका पूरा डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहां से आप इसको पूरा डिटेल देख सकते हैं, कैसे पहुंचा जा सकता है, सब कुछ आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों दूसरे नंबर पे नाम आता है Rajermergarh का। ये chhattisgarh का सबसे ऊंचा हाईलैंड है। हाईलैंड मतलब आप इस बोल सकते हैं कि सबसे ऊंचा व्यू पॉइंट है chhattisgarh का और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस धीरे धीरे हो रहा है अभी। और इस जगह पे कैसे पहुंचा जा सकता है इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहा हूं। इसका डिटेल्ड वीडियो भी मैं आपको बनाया हूं, तो आप उसको अगर देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है।
Hello friends, welcome back. तो दोस्तों आज हम आ पहुँचे हैं Rajermergarh. लोकेशन के बारे में हम बात करें तो ये पेंड्रा ज़िले में आता है और chhattisgarh का सबसे ऊंचा हिल पॉइंट है। और ये आप देख सकते हैं पीछे से, पीछे का नज़ारा। और यहाँ पे दोस्तों टोटल दो ऐसे जगह हैं जहाँ पे आप आके इस जगह का आनंद ले सकते हैं। जहाँ पे एक मैं खड़ा हूँ वो, और दूसरा लोकेशन भी आपको मैं दिखाता हूँ। तो दूसरा लोकेशन जो आप देख रहे हैं ये हिल पॉइंट है एक वो है, और वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं। मैं ऑलरेडी कई बार जा चुका हूँ उस जगह पे। आप मेरा Rajermergarh का अगर देखेंगे तो, अगर दोस्तों आप देखेंगे तो Rajermergarh का ये मेरा तीसरा वीडियो है। लगभग हर साल सितंबर के मंथ में मेरा इस जगह पे आना होता है। और अगर आप इस जगह पे आना चाहते हैं तो आप जलेश्वर आइए, जलेश्वर से आप आएंगे, हम इस जगह पे एक मुरुम वाला रास्ता आपको मिलता है। लेकिन हाथ जोड़ के आपसे निवेदन है, इस जगह पे आएँ तो कृपया गंदगी ना फैलाएं, कचरा ना फैलाएं। जो भी आप अपने साथ लेके आते हैं खाने का सामान, कचरा वगैरह को आप वापस इकट्ठा करिए और आप प्रॉपर उसको डिस्पोज करिए, प्रॉपर डस्टबिन में उसको आप फेंकिए। इस जगह पे इसकी सुंदरता को आप ख़राब ना करें।
तो दोस्तों तीसरे नंबर पे नाम आता है Khutaghat Dam का। bilaspur का सबसे प्रसिद्ध picnic spot है। आप यहाँ पे भी पिकनिक मनाने जा सकते हैं। अभी काफ़ी पानी यहाँ मिलेगा आपको। तो ये रहा Khutaghat Dam, देख सकते हैं चारों तरफ लबालब पानी भरा हुआ है। और ये बांध दोस्तों bilaspur का सबसे पुराना बांध है। ये 85 साल पुराना बांध है और चारों तरफ आपको मानसून के समय अगर आप इस जगह पे आएंगे तो चारों तरफ आपको सिर्फ और सिर्फ पानी ही पानी दिखाई देगा। तो दोस्तों चौथे नंबर पे नाम आता है Chaiturgarh का। ये सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध picnic spot है। यहाँ के नज़ारे आपका मन मोह लेंगे और साथ साथ यहाँ पे आपको एक माँ महिषासुर मर्दिनी का मंदिर है और आप नीचे तरफ जाएंगे तो एक नीचे गुफा भी है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पॉट है ये। यहाँ पे आप प्राकृतिक नज़ारा के साथ साथ मंदिर में भी आप जाके आध्यात्मिक सुख का आनंद ले सकते हैं। तो नए साल मनाने आपको जाना है तो इस जगह के भी आप जा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा शानदार जगह है और ठंड के लिए सबसे बेस्ट picnic spot रहेगा ये bilaspur के नज़दीक में। तो दोस्तों पाँचवें नंबर पे नाम आता है Deori Chicholi picnic spot का। ये बहुत ज़्यादा फेमस अब हो चुका है, उभरता हुआ picnic spot है और एक शानदार नज़ारा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, एक अद्भुत नज़ारा मिलेगा। एक नदी के पास आप देख सकते हैं ये हसदेव नदी है। हसदेव नदी के आसपास एक बीच में आपको एक छोटा सा टापू मिलेगा और वो टापू से इस नज़ारे को आप देखेंगे तो एक अलग तरीके का आनंद आपको यहाँ पे आके मिलेगा। bilaspur से इस जगह की दूरी आपको पड़ेगी 70 किलोमीटर, Janjgir से इस जगह की दूरी है 22 किलोमीटर और Korba से इस जगह की दूरी आपको पड़ जाएगी लगभग 50 किलोमीटर। तो आप नए जगह मनाना चाहते हैं, नया साल में इस नए जगह में जाना चाहते हैं तो आप ये जगह में भी आके इंजॉय कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों फैमिली के बीच में और आप इन शानदार जगहों का जाके लीजिए आनंद। और इन्हीं शब्दों के साथ इस करता हूँ वीडियो को मैं समाप्त। आप सबको नया वर्ष मुबारक हो। Happy new year to all my friends, subscriber, सभी को नया वर्ष आपके लिए मंगलकारी हो। Thank you.
Outside in the all black drop. 10 rolled up when I'm out. Say they all wanna live.